Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं आयरन मैन के फिफ्टींथ पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हम अभी तक देख चुके हैं कि टोनी और Korvac दोनों ही पावर cosmic की शक्ति में नहा चुके हैं। वो दोनों ही स्पेस की गहराई में समा चुके हैं। अभी दोनों के बीच में ही लड़ाई हो रही है, मतलब दी cosmic Korvac का मुकाबला दी Iron God से। तो यहाँ एक एलियन जीव हमें बताता है, मेरा घर जा चुका है, मेरे लोग डेड हैं, उनमें से मैं ही बचा हूँ और मैं भी ज्यादा टाइम के लिए नहीं बचूंगा। तो यहाँ वो पहुंचा हुआ है स्थानीय प्लेनेट में। वो बताता है, मैं बड़ी मुश्किल से एक फ्लाइट ड्रोन में बच के निकला। वहाँ जो भी हुआ मुझे वो रिकॉर्ड करना होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि वहाँ मैं ही बचा हूँ कि जिसको पता है वहाँ क्या हुआ। मुझे ये डॉक्यूमेंट करना होगा जो भी मेरे प्लेनेट का हाल हुआ, और वो भी Korvac और Iron God के हाथों से। हम ड्रैकोनियस के वोबो थे, हम शेप शिफ्ट करने वाली नस्ल हैं, हम बहुत ही शांतिवादी हैं, बट अगर कोई हम पे खतरा हो या कोई हमारा फायदा उठाए तो हम उसका सामना करने के लिए शक्तिशाली भी थे। हम योद्धा थे, बट नीड पड़ने पर हत्या करने वाले भी बन सकते थे। हम कलाकार थे, पढ़े लिखे थे, इंजीनियर भी और लोगों को ठीक करने वाले भी, बट वो सब एक ही पल में चेंज हो गया जब हमारी मदर स्टार को तबाह कर दिया गया, वो भी एक ही झटके में। वो दोनों पता नहीं कितनी ही गैलेक्सी में लड़ रहे हैं। तो यहाँ हम उन दोनों को लड़ते हुए देखते हैं और उनके सामने सभी प्लेनेट और स्टार भी छोटे-छोटे लगते हैं। तो यहाँ Korvac चिल्लाता है, तुम मुझे रोक नहीं पाओगे। तो टोनी कहता है, मुझे तो ये लगता है कि मैं ही हूँ जो कर सकता हूँ। तो वो चिल्लाता है, मेरे पास पावर है, जो गॉड है उसकी भक्ति है। तो वो कहता है, मेरे पास भी है, बट मुझे ये तो मानना होगा Korvac, मुझे निराशा हुई तुम्हारे लिमिटेड आइडिया को जान के। तो वो कहता है, तुम्हें कुछ भी समय नहीं है। तो टोनी कहता है, मुझे पता है तुमने पहले भी cosmic पावर का स्वाद चखा है, मुझे पता है तुम इसे अगेन क्यों पाना चाहते थे, बट जो तुम्हारे प्लान है रियलिटी को दोबारा से बनाने के, वो बहुत ही ज्यादा सिंपल और बोरिंग है। मैं तो कुछ टाइम पहले ही गॉड बना हूँ और मेरे पास मिलियन आइडिया आ भी गए हैं जो तुम्हारे वाले से बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। और वो Korvac को पीटता है। वो कहता है, ये शक्ति, ये तो मेरे अंदर बिना किसी एफर्ट के जिंदा है और बस मेरी बॉडी में नहीं मेरे माइंड में भी। तो Korvac भी उस पर हमला करते हुए कहता है, तुम्हारा माइंड छोटा है और वीक है। तो टोनी कहता है, मुझे तो ऐसा नहीं लगता, लोग मुझे ये काफी टाइम से कहते आए हैं, इतना कहा कि मुझे भी विश्वास होने लगा, बट सच्चाई तो ये है कि मैं धरती में सबसे ज्यादा अच्छी सोच रखने वाला हूँ, या ऐसा कहूँ यूनिवर्स में भी। तो यहाँ हम देखते हैं कि Korvac एक प्लेनेट को उठा के उस पे फेंक देता है और वो कहता है, तुम एक मैकेनिकल सूट बनाने वाले से ज्यादा कुछ भी नहीं हो। तो यहाँ हमें वो एलियन बताता है कि इसी मोमेंट पे हमारे वर्ल्ड का एंड हो गया, क्योंकि ये वाला प्लेनेट उसी का होता है। वो बताता है कि मुझे वहां से निकलने के लिए कुछ ही मिनट मिले, मैं बड़ी मुश्किल से वहां से निकल पाया, वो भी अपने महान इतिहास की एक सिंगल कॉपी के साथ। किसी को नहीं पता था कि हो क्या रहा है, किसी को नहीं पता था कि इतनी जल्द अंत कैसे हो सकता है। मुझे भी नहीं पता था जब तक मैंने उन्हें देखा नहीं।
जो भी इस तबाही के पीछे थे। तो वो यहाँ शिप में उन दोनों को लड़ते हुए देखता है। तो यहाँ टोनी Korvac को कहता है, क्या तुम्हें फील हुआ तुमने अभी क्या किया है? तुमने कितने लोगों को मौत दे दी है? तो वो कहता है, तुम्हें रोकने के लिए ये उनका बलिदान था। तो टोनी कहता है, और कितने बलिदान तुम्हें चाहिए होंगे? तुम कितनों को खत्म करोगे? तो वो कहता है, जब तक तुम मेरे रास्ते से हट नहीं जाओगे। तुम अगर अभी हट जाओ तो मैं वादा करता हूँ कि दोबारा ऐसे नहीं होगा। तो टोनी उस पर हमला करता है। तो यहाँ वो एलियन बताता है कि तब मैंने देखा कि आयरन गॉड ने एक छेद बना दिया है इस वाले यूनिवर्स से दूसरे वाले की ओर। तो यहाँ टोनी Korvac को कहता है, मैंने तुम्हारे लिए एक अच्छा घर ढूंढा है जो कि हमारे वाले से काफी दूर है। एक ऐसा यूनिवर्स जो बस तुम्हारा ही होगा, जो है एक डेड यूनिवर्स। तुम ऐसी जगह के ही मास्टर बन सकते हो, भूतों की कंपनी को एंजॉय करना। तो वो कहता है, ये जगह क्या है? तो टोनी कहता है, मैंने इससे पहले पावर cosmic को एंजॉय नहीं किया, ना ही कभी इसको समझा है, बट अभी तो मैं इसके वेसल के जैसा हूँ। मुझे लगता है कि मैकेनिकल सूट तो एक शुरुआत थी, अभी तो मैं ही पावर हूँ। जो मेरा नया लिंक बना है कॉस्मोस से, वो रियलिटीज की मल्टीट्यूड को दिखाता है और ये वाली मैच होती है डेथ की बदबू से जिससे तुम कवर हो। यहाँ कोई भी नहीं रहता, एक मॉलिक्यूल भी नहीं। तो यहाँ Korvac कहता है, क्या हुआ, इसको ऐसा किसने बनाया? तो टोनी कहता है, मैं इस यूनिवर्स की कहानी को सुन सकता हूँ अगर मैं इसके विस्पर को सुनूं या इसके हांफने को। क्या तुम्हें ये सुनाई नहीं दिया? इस यूनिवर्स का खून किया है एक ईगोमैनियक ने। मुझे लगता है इसको मैं जानता हूँ। ओ विक्टर, ये तुमने किया है क्या? तो ये डॉक्टर डूम ने किया होता है। तो यहाँ Korvac कहता है, मैं तो कुछ अच्छा करना चाहता हूँ, विनाश नहीं, मैं तो मेल मिलाप को बढ़ाना चाहता हूँ। तो टोनी कहता है, तुम एक पागल हो, तुम किसी काम के नहीं हो। तो Korvac चिल्लाता है, यहाँ बहुत ही कोल्ड है और खाली खाली भी। तो टोनी कहता है, हाँ कोल्ड और कुछ भी नहीं, तुम यही तो चाहते थे ना। तो वो कहता है, मैं ये देख के हैरान हूँ कि तुम कितने नासमझ हो, मुझे तुम पे दया आती है। तो टोनी उस पे हमला करते हुए उसको पीछे की ओर धकेल देता है। वो कहता है, तुम चिंता मत करो, तुम बहुत शक्तिशाली हो, तुम यहाँ खत्म नहीं होने वाले, बट तुम्हारी खोज अभी खत्म होती है। तुम यहाँ रहने वाले हो जहाँ लाइफ का नामो निशान नहीं है, तुम्हें तो ऐसी ही रियलिटी चाहिए थी ना। तो यहाँ वो एलियन सब कुछ देखता है। देखने में ऐसा लगा कि जंग जीत ली गई है, घायल Korvac को डेड स्पेस में खुला छोड़ दिया गया। बट उसके बाद कुछ अजीब हुआ। अपना वर्ल्ड खोने का दुख मुझे अभी भी है। मैंने आयरन गॉड को देखा जो अपने घर को ही कुछ करने के बारे में सोच रहा था। तो यहाँ टोनी धरती को देखता है। वो कहता है, जैसे बाकी सब तबाह हुआ, ये सब हेट और बैड आइडिया की वजह से हुआ, ये सब तो धरती के साथ भी हो सकता है, इस पे तो हमेशा से ही खतरा रहता है। बट अभी मैं कोई आम आदमी नहीं हूँ जो मैकेनिकल सूट में है, मैं इससे भी कुछ ज्यादा बनूंगा, बहुत ही ज्यादा।
मैं इसकी और भी ज्यादा बनने में हेल्प करूंगा, मैं अपने पूरे यूनिवर्स की हेल्प करूंगा, मैं सभी को बहुत ही अच्छा बना दूंगा। अभी वो कहता है मुझे माफ करना Korvac, अभी मेरी बारी है, और वो उस पर जबरदस्त हमला कर देता है। तो हमें वो एलियन बताता है, बट उसके बाद जो मैंने देखा, मुझे तो विश्वास नहीं होता कि मैंने एक साथ इतने गॉड्स को देखा, और वो भी एक ही दिन में, या ऐसा कहूँ अपने विनाश के दिन पे। तो उनमें से लिविंग ट्रिब्यूनल कहता है ये युद्ध यहीं खत्म होता है। तो टोनी कहता है अच्छा मैं देख सकता हूँ तुम अपने साथ अपने दोस्तों को भी लाए हो। तो ट्रिब्यूनल कहता है तुमने यूनिवर्सल बैलेंस को हिलाया है Korvac. तो इन बिटवीनर भी कहता है तुम हमारे साथ आने वाले हो। तो टोनी कहता है मुझे तो लगा कि वो यहाँ सेफ रहेगा, वो ये ग्रेवयार्ड में बंदी होगा। तो एटर्निटी भी कहता है कि वो कहीं भी सेफ नहीं है, यहाँ तक कि हमारी आंखों की निगरानी में भी नहीं। तो मास्टर ऑर्डर कहता है बट ये आयरन मैन का क्या होगा? तो लॉर्ड केओस भी कहता है ये आयरन मैन तो खुद ही कॉस्मोस से भरा हुआ है। तो मिस्ट्रेस लव कहती है उस पे भरोसा करो। तो सायर हेट कहती है उसको पेन दो। तो डेथ कहता है उसको उसका अल्टीमेट एंड दो। तो टोनी कहता है मैं तुम में से किसी से भी फाइट नहीं करना चाहता, बट अगर मुझे करनी पड़ी तो मैं करूंगा। तो ओब्लिवियन कहता है इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता कि हम उसे क्या दें या ना दें, वो रास्ता तो अभी सेट हो चुका है। तो इन बिटवीनर भी कहता है तुम जो भी अपनी शक्तियों के साथ करने वाले हो आयरन मैन, वही तुम्हारा भाग्य होगा, जाओ और अपने भाग्य को जियो। तो लिविंग ट्रिब्यूनल भी कहता है अभी तो वो थोड़ा धुंधला है, उसके बाद का नतीजा शायद अच्छा हो सकता है। तो टोनी वहां से जाने लगता है। तो एटर्निटी भी उसको कहता है हम तुम्हें हमेशा देखते रहेंगे। तो टोनी कहता है तुमने सुना Korvac, मेरे स्पेशल प्रोजेक्ट को ग्रीन लाइट मिल गई है, बट माफ करना तुम्हारे वाला कैंसिल हो गया। तो Korvac भी उसको कहता है मेरे पास अभी नया प्रोजेक्ट है और वो हो तुम, मेरा फोकस अभी तुम पे रहने वाला है टोनी। तो यहाँ हम देखते हैं कि वो एलियन की शिप क्रैश होती है। तो वो हमें बताता है वो एंटिटीज भी Korvac के साथ गायब हो गई, मैं बड़ी मुश्किल से उस खाली यूनिवर्स से बच के यहाँ आया हूँ, बट मेरा घर अभी नहीं है, मैं अभी सेटेनिया में आ गया हूँ, मैं अपनी आखिरी सांसों को महसूस कर पा रहा हूँ। जैसे ही मैंने अपने महान इतिहास के बारे में फाइनल वर्ड लिखे हैं, वो आयरन गॉड अपने होम वर्ल्ड के लिए क्या लेके जाएगा? मुझे तो बस इतना पता है कि वो और Korvac मेरे वाले के लिए क्या लेके आए थे, और वो थी मौत, और उसकी भी वही मौत हो जाती है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। इसका अगला पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।